Hello friends, once again welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आऊँ। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो मुझसे कमेंट में पूछते हैं कि विंटर प्लांट में रोज़ में पानी कैसे दें, अगर हमने cocopeat में ग्रो किया है तो पानी कैसे दें, और अगर बारिशें हो रही हैं तो पानी कैसे दें। ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू है तो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो वीडियो है इसमें मैं बताऊंगा आपको कि हमें प्लांट्स में पानी कैसे देना है। फर्स्ट, हमें प्लांट में पानी देने का बेस्ट तरीका है विंटर में कि आप शावरिंग कीजिए। अगर आप प्लांट नॉर्मल सॉइल में लगाएं, मतलब मिट्टी में लगाएं, तो आप जड़ में पानी भी दे सकते हैं। लेकिन अगर आपने cocopeat में लगाया हुआ है तो cocopeat का जो लेयर है, फर्स्ट लेयर ऊपर का, वो अगर ड्राई होता हुआ आपको दिखे, हल्का सा भी अगर ड्राई हो रहा है तो आप हल्का सा उस पर भी शावरिंग कर दीजिए, वरना प्लांट्स में आपको शावरिंग डेली करनी है। शावरिंग आप स्किप नहीं कर सकते, शावर आपको प्लांट में डेली करना पड़ेगा, क्योंकि शावरिंग करेंगे तो जितना उतना आपका प्लांट हेल्थी बना रहेगा, उसके पत्ते जितने क्लीन रहेंगे उतना उसमें डिजीज़ नहीं लगेगा। अदरवाइज़ आपको बार बार इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड का स्प्रे करना पड़ेगा, क्योंकि पत्ते अगर हमारे गंदे रहेंगे प्लांट के तो उसमें इंसेक्ट का अटैक होना बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। जैसे कि स्पाइडर माइट बहुत जल्दी अटैक करता है अगर आपके पत्ते साफ़ नहीं हैं तो। ये आपको फर्स्ट काम करना है शावरिंग देने का। ये cocopeat की बात है। अगर आपने सॉइल में लगाया तो भी आप शावरिंग डेली करेंगे। अगर आपको सॉइल सूखा दिख रहा है तो आप पानी दे दीजिए थोड़ा सा, लेकिन शावरिंग करने का जो बेस्ट टाइम है विंटर में, आप करेंगे सुबह, सुबह कर लीजिए। सुबह करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आपको सुबह टाइम नहीं मिल रहा है तो आप शाम को करें, लेकिन शाम को भी आपको करना है कब? आपको सूरज ढलने से पहले करना है, मतलब जब अंधेरा होने लगे तब आप शावरिंग मत कीजिएगा। आपको शावरिंग करना है वही साढ़े तीन, साढ़े तीन, चार, साढ़े साढ़े चार बजे के बीच में आप शावरिंग कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, प्लांट से पानी बहुत देर तक होल्ड नहीं रहेगा, और जितना कम देर तक प्लांट से पानी होल्ड रहेगा पत्तों में, उतना उसमें ब्लैक स्पॉट नहीं आएगा। अदरवाइज़ ब्लैक स्पॉट आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हमारे यहाँ पे अभी तीन दिन से कंटिन्यूसली बारिशें गिर रही थी, बारिशें गिर रही थी उसके कारण cocopeat मेरा गीला है, लेकिन फिर भी आप देखिए cocopeat इतना भी गीला नहीं है कि इसमें प्लांट्स मतलब ख़राब हो जाए। कई लोग मेरे से क्वेश्चन करते हैं कि cocopeat में पानी दे रहे हैं, बारिश का मौसम है तो आ, क्या हमारे प्लांट ख़राब हो जाएंगे क्या? नहीं, ये देखिए आपको मैं दिखा दूँ कि प्लांट में cocopeat इतना भी पानी नहीं होल्ड करता है, इसमें सारा पानी ड्रेन हो जाता है। cocopeat सबसे ज़्यादा पोरस मीडिया है, सबसे ज़्यादा वेल ड्रेन्ड मीडिया है, इसमें पानी कभी भी होल्ड नहीं होता है और ये इतना ज़्यादा मॉइस्चर भी नहीं होल्ड करता है। मतलब मॉइस्चर इसमें रहता है, लेकिन अगर ये एक बार सोक कर लिया दोबारा ये पानी को उतना सोक नहीं करता है। तो बारिश में भी मेरे प्लांट एज इट इज़ बने रहते हैं, इसका cocopeat एज इट इज़ इतना ही गीला रहता है, इससे ज़्यादा गीला नहीं रहता है।
क्योंकि अभी कई जगह बारिशें गिर रही होंगी। मेरे यहाँ पे भी कंटिन्यूसली तीन दिन से बारिश गिर रहा था। ये बारिश बंद हुआ है तो मैं फिर वीडियो में रिकॉर्ड किया हूँ आप लोगों के लिए। तो ये वीडियो एज एग्जांपल है कि अगर बारिश गिर रहा है आपके यहाँ पे तो cocopeat में लगे प्लांट को लगे घबराने की ज़रूरत नहीं है, प्लांट्स आराम से चल जाएंगे आपके। रोज़ जो है बहुत ही हार्डी प्लांट है, आराम से चल जाता है, इतना आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब हम बात करेंगे क्या cocopeat में प्लांट लगाना सही रहता है क्या? हाँ, cocopeat में आप रोज़ ग्रो कर सकते हैं। रोज़ को कैसे लगाना है cocopeat में, वो मैंने सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है और वो वीडियो आप देख लीजिएगा। मैं उसका लिंक अटैच कर दूँगा या फिर आई बटन पे मैं डाल दूँगा, तो वो वीडियो आपको मिल जाएंगी। cocopeat में एक क्वेश्चन मुझे आता है कि cocopeat में फर्टिलाइज़ कैसे करें, प्लांट को फर्टिलाइज़र कैसे दें। फर्टिलाइज़र पे भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, मैंने ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है। आप मेरे चैनल पर सर्च करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा। अगर नहीं भी मिलेगा तो मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, तो आप वहां से जाके चेक कर लीजिएगा। मैंने ये सब रिलेटेड वीडियोस बनाए हुए हैं। आप प्लीज़ मेरे चैनल पे वीडियोज़ में जाइए या प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर जाके आप देखेंगे तो आपको बहुत वीडियो मिल जाएंगे रोज़ से रिलेटेड कि रोज़ में किस तरीके से फर्टिलाइज़ किया जाए, कैसे इनका केयर किया जाए विंटर में, ये सब पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है। आप प्लीज़ चैनल पे एक बार चेक कीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि cocopeat में क्या cocopeat हमारा ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा पानी रहेगा इसमें तो, और ज़्यादा ये मॉइस्चर होल्ड करेगा तो बारिश के मौसम में खासकर। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इनवैलिड है। cocopeat कभी भी ऐसा ख़राब नहीं होता है। मतलब cocopeat अगर डिकम्पोज भी होगा ना तो वो हमारे प्लांट के लिए हेल्थी ही रहेगा, मतलब वो प्लांट को एक न्यूट्रिशनल बेनिफिट ही प्रोवाइड करेगा। इससे ज़्यादा cocopeat में कोई नुकसान नहीं होता है। मैंने cocopeat को कैसे वॉश करना है वगैरह वो, वो सब भी मैंने बताया हुआ है कि हमें cocopeat को लेके इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत लोग cocopeat को वॉश करते हैं दो तीन बार, उसके बाद वो यूज़ करते हैं, इतना कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं cocopeat बहुत वक्त से यूज़ कर रहा हूँ और मैं सिर्फ ब्लॉक ला के मैं खोल के बस मैं सीधा लगा देता हूँ प्लांट को। मैं मैं इतना धोने वाला कंझट नहीं करता, क्योंकि ये सब चीज़ें करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। cocopeat कोई हार्म नहीं करता है। तो cocopeat एक नेचुरल मीडिया है, आपको समझना पड़ेगा cocopeat एक नेचुरल मीडिया है। ये प्लांट्स ये प्लांट्स बोल रहा हूँ, कोकोनट के हस्क से आता है, कोकोनट का जो छिलका होता है उससे बनता है। तो इसमें कुछ भी ऐसे हार्मफुल चीज़ें नहीं होती जो हमारे प्लांट को नुकसान पहुंचाए। आप मेरे प्लांट को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरे प्लांट कितने हेल्दी है। आपको मेरे प्लांट में एक भी डिसीज़ नहीं दिखेगा, सारे प्लांट मेरे इतने हेल्दी हैं, जबकि मैंने इस बार इतना इस पर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे किया भी नहीं है। लेकिन बारिश के बाद हमें फंगीसाइड का स्प्रे करना पड़ेगा, लेकिन अब तक मैंने इसमें कोई भी ऐसा स्प्रे नहीं किया हुआ है जिससे मेरे प्लांट में आ, कोई प्रॉब्लम आए या फिर कोई डिसीज़ आए। cocopeat में सबसे कम इंसेक्ट का अटैक होता है, cocopeat में इतना ज़्यादा भी इंसेक्ट का अटैक नहीं होता है।
आपको लगता होगा cocopeat में बहुत ज़्यादा ये मतलब इंसेक्ट अटैक करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। cocopeat एक बेस्ट मीडिया है। आप मेरा बात मानिए, मेरे पे यकीन कीजिए, आप सिर्फ दो या तीन प्लांट लगा के देखिए cocopeat में, आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो आप प्लांट आगे भी कंटिन्यू cocopeat में ज़रूर लगाइएगा। कोको cocopeat में लगे प्लांट बहुत ही कम केयर में चल जाते हैं आराम से। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो like share एंड कमेंट ज़रूर करना। और हाँ, मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा और आपको आगे कौन सा वीडियो चाहिए, तो मैं वो वीडियो पे टॉपिक पे बना दूंगा वीडियो आप लोगों के लिए। Thank you so much.